Hello students, welcome to PVRstudy। तो बच्चों जैसा आप जानते हैं क्लास नाइन्थ के एनसीईआरटी मैथमेटिक्स आप पढ़ रहे हैं, आपका चैप्टर आठवां चल रहा है। आठवां चैप्टर में एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर 6 हम लेके आए हैं। क्लास को एंड तक देखना, बहुत ही प्यार से देखना, समझ में आएगा, पूरी गारंटी होगी। क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं, उसके बाद फिर हम बात करेंगे कैसे इसका सोल्यूशन करेंगे। कह रहा कि समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज मतलब आप जानते हैं पैरेललोग्राम है ना, जिसका नाम है ए बी सी डी। कह रहा है इसका विकर्ण यानी ए सी, विकर्ण मीन्स बोलें तो डायगोनल, डायगोनल जो ए सी है वो एंगल ए को बिसेक्ट करता है, ठीक है, एंगल ए को प्रतिच्छेदित, ओ सॉरी समद्विभाजित कर रहा है, यानी इसको दो भाग में बराबर बराबर बांट रहा है। इसके आगे कहता है कि दर्शाइए, दर्शाइए मीन्स सिद्ध कीजिए, प्रूव कीजिए यह एंगल सी को भी समद्विभाजित करता है। ये सिद्ध करना है कि ये दोनों एंगल भी क्या होंगे, बराबर होंगे। वैसे अगर देखा जाए एक समांतर चतुर्भुज में तो अगर ये बराबर है तो ये तो बराबर होगा ही, क्योंकि ये क्या कर रहा है, बिसेक्ट कर रहा है। लेकिन ये बराबर तो हमें पता है, लेकिन हमें इसको प्रूव करना है, सिद्ध करके दिखाना है। दूसरा इसमें यह भी प्रूव करना है कि ये एक प्रकार का क्वाड्रेटरल है, ये समच, ओ सॉरी रेम्बस है, समचतुर्भुज भी है, ये भी इसे प्रूव करना है। चलिए शुरू करते हैं। सोल्यूशन इसका स्टार्ट होता है यहाँ से, ध्यानपूर्वक देखना। यहाँ पे मैंने लिखा हल, ठीक है, चलो लिखो। यह कोण सी को भी समद्विभाजित करता है, ये तो हमें प्रूव करना है। क्योंकि ये अगर हम इसका नामकरण कर दें, आप लोग ये देखो, इसका एंगल ए, इसका 2, हाँ, इसका 3, इसका 4, अरे ए बी सी डी चाहे कर लो, चाहे 1 2 3 4 कर लो, समझने में आसानी होगी। अगर ये ए सी जो है ए को समद्विभाजित कर रहा है, बिसेक्ट कर रहा है, इसका मतलब ये दोनों कोण बराबर होंगे, भाई बिसेक्ट कर रहा है आधा आधा होंगे, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं angle first to angle second, ये कर सकते हैं। रीजन लिख देंगे ब्रैकेट में, ये समीकरण एक हो जाएगा, बना लो कोष्टक में रीजन लिखो, ए सी कोण ए को समद्विभाजित करता है, ठीक है, समद्विभाजित करता है। इंग्लिश वाले लिखेंगे ए सी बिसेक्ट एंगल ए, ठीक है, ए सी बिसेक्ट एंगल ए। आप लोग लिखेंगे हिंदी वाले समद्विभाजित करता है, ठीक है, चलो समद्विभाजित करता है, ये हो गया बराबर। ये तो हमने बराबर कर लिया, ठीक है, इसमें तो कोई लफड़ा नहीं है। लेकिन हम एक काम और कर सकते हैं बच्चा, एंगल 2 को एंगल 4 के बराबर भी कर सकते हैं। क्यों, लिखो, मैं बता रहा हूं, देखो एंगल 2 इक्वल एंगल 4 भी आप कर सकते हो, इक्वेशन नंबर सेकंड हो जाएगा। लेकिन आप कहोगे काहे कर दिए बराबर, तुम कैसे कर दिए, लिखो ये दोनों समांतर रेखाएं हैं ए बी और सी डी, इनको एक तिर्यक रेखा काटती है, तो उस रेखा के विपरीत दिशा में और सम्मुख बने जो कोण होते हैं वो अंतःआंतरिक कोण कहलाते हैं। लिखो रीजन, रीजन लिखो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है, हिंदी में लिखेंगे अंतः आंतरिक कोण, अंतः आंतरिक कोण।
इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे alternate interior angle, understand? Okay, ये हो गया। भैया जब हम एंगल टू को एंगल फोर के इक्वल कर सकते हैं इस अंतः आंतरिक के कंसेप्ट पर, तो हम एंगल वन को थ्री के बराबर भी तो कर सकते हैं ना। चलो एंगल वन इक्वल एंगल थ्री, ये समीकरण तीन, ये क्यों हुआ? इसमें भी वही कॉन्सेप्ट लगा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। अब तुम लिखोगे अंतः आंतरिक कोण, ठीक है, अंतः आंतरिक कोण, ये हो गए। अगर यहाँ पर एक बात ध्यान से देखो तो एंगल वन और टू में क्या समानता है? इसमें भी कोण दो है, इसमें भी दो है, यानी हम कह सकते हैं समीकरण एक दो बराबर है आपस में, क्योंकि भैया जैसे तुम इसको एक बराबर दो लिखे हो, इसको दो बराबर एक भी लिख सकते हो, तो जब कोण दो बराबर कोण एक लिखोगे तो दोनों बराबर हो जाएंगे, इनका एक साइड बराबर हो जाएगा, तो हम कह सकते हैं कोण एक कोण चार के भी बराबर है, है ना। और एक बात और समझो, इसमें है नहीं क्या, इन दोनों में क्या नहीं, तीन नहीं है ना, क्योंकि कुल मिला के चार कोण है, एक दो तीन चार, इन दोनों में एक भी है, दो भी है, चार भी है, लेकिन तीन नहीं है। तीन का रिलेशन किससे है? तीन का रिलेशन एक से है और एक इसमें है, इसका मतलब ये सब एक में मिले हैं ना। हम ये लिख सकते हैं क्या, नीचे लिखो समीकरण एक दो व तीन से, समीकरण एक दो व तीन से हम सबको बराबर कर सकते हैं। ये लो, ये लो, हो गया ना, कर सकते हैं भाई, सिंपल सा है। देखो इसका वन जो है थ्री के बराबर है, इसमें वन जो है टू के बराबर है, यानी हम कह सकते हैं अगर वन थ्री के बराबर है, वन टू के बराबर है, तो हम टू को भी थ्री के बराबर लिख सकते हैं। उसी तरह से अगर तुम इनमें देखो तीनों में, तो ये सब बराबर हो सकते हैं, ठीक है। इतना हो गया, आप समझ गए। हमें करना क्या था बच्चा, हमें ये दिखाना था कोण तीन कोण चार के बराबर है। अरे यार जब सब एक दूसरे के बराबर तो लिख सकते हो ना नीचे, तुम लिखो नीचे आता हा, आता हा कोण तीन बराबर कोण चार, ठीक है। रीजन क्या लिखोगे इसमें ब्रैकेट में, रीजन लिख दो, इसको बना लो इक्वेशन फोर, ठीक है। रीजन लिख दो ब्रैकेट में समीकरण चार से, ठीक है। कैसे हो गया ये इक्वेशन नंबर फोर से, यानी हमारा जो फर्स्ट पार्ट है वो कंप्लीट होता है कि यह कोण सी को भी समद्विभाजित करता है। अब नीचे तुम लिख सकते हो अतः या फिर इसलिए, इसलिए ए सी कोण सी को भी समद्विभाजित करता है, ठीक है। समझ गए ना, लिख लिए ना आप लोग। यहाँ पे क्या लिखे, अतः या फिर इसलिए, या इंग्लिश में लिखोगे so A C bisect angle C, ठीक है। लिखो ए सी कोण सी को भी भी समद्विभाजित करता है। ठीक है, हो गया ना, समद्विभाजित करता है। इंग्लिश मीडियम वाले जान लें, समद्विभाजित का मतलब होता है बच्चा बिसेक्ट करना। ठीक है, ओके, चलो ये आपका पार्ट फर्स्ट हो गया कंप्लीट। सेकंड पार्ट अभी हमें प्रूव करना है ए बी सी डी एक रेम्बस है, एक समचतुर्भुज है। इसको जल्दी से आप नोट करिए या वीडियो को रिज्यूम करिए, टच करिए, रोकिए स्क्रीन पे और लिखिए। कुछ सेकंड का आपके पास टाइम है, उसके बाद मैं इसको इरेज करके और नेक्स्ट स्टेप आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। जल्दी करो भाई, बहुत जल्दी करो, फास्ट। देखिए अब सेकंड में हमें ये प्रूव करना है कि एक रेम्बस है, ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है। सिंपल सा है, हमने अभी क्वेश्चन नंबर फोर फाइंड किया था कि सभी एंगल आपस में इक्वल हैं, ये सिंपल है। तो भैया एक काम आप जानते हो, सॉरी एक प्रमेय आपने पढ़ा था कि जब कोई भी दो कोण आपस में बराबर हैं तो उनकी जो सम्मुख भुजाएं होती हैं वो बराबर होती हैं। ऐसे ही तो लिखते हैं ना, बराबर कोण की सम्मुख भुजा बराबर होती है। तो तुम एक काम कर सकते हो, एंगल वन के जो सामने की भुजा है, अगर हम देखें कोण एक के सामने की भुजा ये सी डी है ना, तो सी डी क्या है, ये वन के नीचे आप लिख सकते हो। इसके बाद आप कोण दो की अगर बात करें तो कोण दो पे आप लोग बहुत ही प्यार से समझो, एंगल टू के सामने की भुजा कौन सी है, तो एंगल टू के सामने की भुजा ये है बच्चा, कौन सी, बी सी है। तो तुम यहाँ पे क्या लिख सकते हो, यहाँ पे लिख सकते हो बी सी। उसके बाद अगला देखो, अगर हम बात करें एंगल सी की, सॉरी थर्ड नंबर, तो एंगल तीन ये है, इसके सामने की भुजा ये ए बी है ना, तो यहाँ पे तुम लिख सकते हो बच्चा ए बी। ठीक है, अब अगर एंगल फोर पे चलो, कोण नंबर चार पे, ये इसके सामने की भुजा ये ए डी है, ये हो गया। देखो करना क्या था, कह रहा था कि सिद्ध करो एक समचतुर्भुज है, समचतुर्भुज मीन्स रेम्बस है, तो हो गया ना, चारों भुजाएं आपस में बराबर हो गई। लेकिन ये थोड़ा अटपटा सा लिखा है, इसको ढंग से बना लो। तो ढंग से आप लिखोगे तो क्या ऐसे लिख सकते हो इनको सीरियल से, A B equal B C equal C D equal D A या ए डी, नीचे लिखो तब ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है या होगा। नीचे लिखो आ, अतः, अतः सिद्ध हुआ लिख दो, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे हैंस प्रूव्ड, लिखो अतः सिद्ध हुआ, सिद्ध हुआ A B C D, A B C D एक समचतुर्भुज है। ठीक है, ये चीज जरूर लिखना एग्जाम में, जिससे कि पूरे नंबर मिले। बस हो गया प्रूव, यही तो करना था ना। नीचे लिख दो इति सिद्धम, अतः सिद्ध हुआ, हैंस प्रूव्ड, कुछ भी लिख दो। कह रहा कि ए बी सी डी एक आयत है, ए बी सी डी एक क्या है, रेक्टेंगल है। आयत का मतलब रेक्टेंगल होता है, जिसमें विकर्ण ए सी दोनों कोणों ए और सी को समद्विभाजित करता है। बच्चा यहाँ पर विकर्ण का मतलब इंग्लिश में डायगोनल होता है और कोण का मतलब एंगल, समद्विभाजित का मतलब बिसेक्ट करता है। कह रहा है जिसमें ये ए सी जो डायगोनल है, ये डायगोनल जो है ना बच्चा, कह रहा है कि ये सी को ए और सी दोनों कोणों को बिसेक्ट कर रहा है, यानी ये एंगल जो पूरा पूरा बन रहा है, ये ए वाला और ये सी वाला, ये दोनों को आधे आधे भाग में बांट रहा है, ठीक है, आधे आधे भाग में बांट रहा है, पार्ट पार्ट में, कह रहा है समद्विभाजित करता है ना। फिर कह रहा है सिद्ध करो, दर्शाओ या दिखाओ या प्रूव करो ए बी सी डी एक वर्ग है। इसको हमें प्रूव करना है कि ये आयत नहीं है, ये एक स्क्वायर है, एक वर्ग है, ये हमें प्रूव करके दिखाना है। इसमें एक और भी प्रूव करना है, वो प्रूव करना है कि विकर्ण जो बी डी है, ये वाला डायगोनल, वो दोनों कोणों डी और बी को भी समद्विभाजित कर रहा है, बिसेक्ट कर रहा है। यानी पहला कंडीशन ये दिया है कि जो ए सी है वो दोनों कोणों ए और सी को समद्विभाजित कर रहा है। दूसरे में हमसे पूछ रहा है कि सिद्ध करो कि बी जो है बी डी, ये भी बी और डी को समद्विभाजित करता है। तो चलो, इतना कुछ नया नहीं है, ठीक है। हम जानते हैं कि जो ए सी है वो ए और सी दोनों कोणों को आधा आधा पार्ट पार्ट में बांट रहा है। तो अगर हम इनके कोण के नंबरिंग कर दें, इनको वन, इनको दो, इनको तीन, चार मान लें, तो कोण एक कोण दो के बराबर होगा। भाई बराबर इसलिए होगा चूंकि आधे आधे पार्ट में बांट रहा है, कह रहा है, तो इसलिए एंगल एक एंगल दो के क्या होगा, बराबर होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे लिखा है क्योंकि एसी समचतुर्भुज को क्या कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है, या फिर इसको समचतुर्भुज ना लिखो आ, क्योंकि एसी जो है ज़्यादा अच्छा ये रहेगा, कोण ए कामा कोण सी को, ठीक है, क्योंकि एसी कोण ए कामा कोण सी को समद्विभाजित कर रहा है, इसलिए दोनों बराबर हैं। अब आगे देखो, इसमें अब कुछ बड़ी बात नहीं है। अब हम एक एक ट्राइंगल लेंगे ए सी डी में, ध्यान से देखना, ए सी डी में, यानी अगर हम आपको थोड़ा एक्सप्लेन करके दिखाएं बच्चा, तो ये हमारा ट्राइंगल अब इतना बच रहा है बस, हम इसी में लेकर चलेंगे जिनके नाम है ये, ठीक है, ए सी बी में, सॉरी, अच्छा डी में ले रहे हैं ना यार, हाँ ऊपर वाला रहेगा, फिर ऊपर वाला, ऊपर वाला ए सी डी में लिखो जल्दी। एक्चुअली ये ऐसे बनेगी, ठीक है, अगर आप ए सी डी लोगे बच्चा, इसका मतलब हम ए सी डी, ये फिगर देखें ऐसे बनेगा हमारा, जो कटा हुआ पार्ट, इसको बनाना नहीं, मैं समझाने के लिए अलग किया हूँ, ठीक है, तो ऐसे बनेगा। अब इसमें हम कह सकते हैं कि ए डी जो है वो सी डी के बराबर है। अब तुम कहोगे ऐसा कैसे है, देखो मैं बता रहा हूँ, लिखो ये सी डी बराबर ए डी, ये क्यों बराबर है कहोगे, क्यों, क्या रीजन है, क्या प्रूफ है? देखो बच्चा बराबर ये है क्योंकि कोण एक कोण दो के बराबर है, मैंने बता दिया ये बिसेक्ट कर रहा है तो बराबर हो जाएगा। और एक त्रिभुज की अगर आपने परिमेय पढ़ा होगा तो बराबर कोण के सम्मुख भुजाएं भी बराबर होती हैं, है ना, अपोजिट एंगल। तो बच्चा एंगल वन की जो अपोजिट एंगल है सी डी है, भाई इसके सामने ही ना, एंगल टू की क्या है, ए डी है, इस कारण से दोनों क्या हो जाएंगी, बराबर हो जाएंगी। कोष्टक में लिख लो, side opposite equal angles are equal, side opposite equal angles are equal, ठीक है, हाँ, या फिर ऐसे लिख लो, बराबर कोण की विपरीत भुजाएं, बराबर कोण की विपरीत भुजाएं बराबर होती हैं, विपरीत भुजाएं लिख दो, इतना भी तब भी समझने वाले समझ जाएंगे, ठीक है। तो आगे देखो अब क्या क्या होता है, ध्यान देना, बहुत ही प्यार से समझना। इतना में तो कुछ नया नहीं था, ये मैं आपको समझने के लिए यहाँ पे दिया हूँ। अच्छा, एक काम हम लोग और भी कर सकते हैं, इसमें ए बी सी डी के भी बराबर होगा, ए बी सी डी के भी बराबर होगा, क्योंकि यहाँ कहा था एक आयत है तो आयत में सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। तो बच्चा यहाँ पे तुम लिख सकते हो ए बी बराबर सी डी, और इतना ही नहीं ए डी ये बी सी के बराबर होगा, भाई सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं आयत की ना, तो यहाँ पे तुम लिख सकते हो बच्चा A D equal B C, ये भी ठीक है। इस तरह से आपका इक्वेशन नंबर फर्स्ट कहाँ बना था पता है आपको? इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना था, फिर सेकंड और फिर थर्ड। चलो जल्दी जल्दी फटाफट बनाते चलो बच्चा। ऊपर वाला सबसे पहला आपका इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना है, ठीक है। कौन सा? ये इक्वेशन नंबर आपका फर्स्ट है, इसको बना लो। ये आपका सेकंड और ये थर्ड। अब तुम लिखोगे ये दोनों काहे बराबर हो गए सभी आपस में, लिखो आयत की भुजाएं, आयत की सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, लिखो आयत की भुजाएं, ठीक है। ये क्या है बच्चा? ये आयत की भुजाएं इसलिए बराबर है। इतना लिख लो, फिर हम आगे आपको बताते हैं। चलो जल्दी करो भाई। समीकरण दो से ए बी सी डी के बराबर हो जाएगा। देखो कैसे मैं बता रहा हूँ, ध्यान दो, ध्यान दो। चलो अब इन समीकरण को बहुत ही ध्यान से समझो, आपको सब कुछ मिल गया है। देखो अगर यहाँ पे प्यार से समझो बच्चा, तो ए डी जो है वो सी डी के बराबर है, ठीक है। और यानी यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, लिखो आप लोग, सबसे पहले ए बी लिखो। ए बी आपको पता है कि सी डी के बराबर है, है ना। ए बी क्या है, सी डी के बराबर है। और आप ये भी देख रहे हो कि बच्चा जो सी डी है वो ए डी के बराबर है, तो तुम इसके आगे ए डी भी कर सकते हो, हाँ। और यहाँ पे एक जगह और भी कुछ देख रहे हो क्या, जो ए डी है वो बी सी के भी बराबर है, समझो ए बी सी डी के बराबर है, ये समीकरण दो हो गया। और समीकरण एक में अगर तुम देखो तो ये जो सी डी के बराबर यहाँ था ना, ये सी डी का मान ए डी है, तो इसको इसके बराबर कर सकते हो। और ए डी अगर तीन में देखो तो बी सी के बराबर है, इस तरह से इसको लिख सकते हो। ये सभी भुजा लगभग बराबर हो गई, इनको एक सिस्टम से लिख लो तो ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी और बराबर ए डी हो जाएगा। ये हो गया। अब अगर सभी भुजाएं बराबर है तो नीचे लिख सकते हो आप, नीचे लिखो अतः सिद्ध हुआ, अतः सिद्ध हुआ A B C D, A B C D एक वर्ग है। क्या है? एक स्क्वायर है, एक वर्ग है, लिख लो, क्योंकि हमें ये प्रूव करना था कि ए बी सी डी एक वर्ग है और वर्ग की सभी साइड इक्वल होती हैं, इसलिए मैंने क्या किया, इक्वल करके आपको दिखा दिया। तो चलो जल्दी से लिख लो फटाफट, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। जल्दी करो भाई, सभी बच्चे लिख लो जल्दी से, बिल्कुल भी देर नहीं करो। चलो मिटाएं इसको, अगले सवाल पे, मतलब इसका अगला पार्ट, इसमें दो करना है। देखो बच्चा यहाँ पे दो करना, पहला एक ए बी सी डी वर्ग है, दूसरा कह रहा था यह भी दिखाओ कि विकर्ण बी डी दोनों कोणों बी और डी को बिसेक्ट कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है। तो इसका सेकंड पार्ट देखो, देखिए इसका सेकंड पार्ट में क्या होगा, ध्यान दीजिए आप लोग, समझने की कोशिश करिए। सेकंड पार्ट में कह रहा है कि सिद्ध करना विकर्ण बी डी दोनों कोणों बी और डी को बिसेक्ट कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है। हम इसको लिख सकते हैं कि बी सी सी डी के बराबर है। देखो बच्चा बी सी सी डी के बराबर क्यों है, इसका क्या तर्क है। बी सी मतलब ये भुजा ये सी डी के बराबर है। अब कहोगे ये तो एक आयत है तो ऐसा हो नहीं सकता है, लेकिन अभी अभी हमने इसको वर्ग सिद्ध किया, प्रूव किया ना, तो मैंने इसलिए रीजन लिखा क्योंकि हम पहले ही इसको वर्ग सिद्ध कर चुके हैं, इसलिए इनकी हम चारों भुजाओं को बराबर दिखा सकते हैं, ठीक है। और एक बात यहाँ पे ध्यान दो, ये जो विकर्ण मैंने खींचा हुआ है बी डी जिसका नाम है, बच्चा अगर इसमें एक चीज़ देखो तो कोण पाँच कोण छः के बराबर होगा। कोण पाँच कोण छः के बराबर क्यों होगा भैया, क्यों होगा पता है क्यों होगा? क्योंकि हमें ये पता है ये दोनों क्या हैं, क्या है पाँच और छः। अरे यार बी सी के सम्मुख कोण पाँच है, बी सी इसका अपोजिट एंगल अगर इस त्रिभुज में लोगे इसमें तो इसका अपोजिट एंगल बी सी का क्या है, पाँच है ना। और जो ये एकवा वाला था सी डी, इसका अपोजिट एंगल छः है। और हम जानते हैं कि किसी भी अगर दो भुजा बराबर हैं, अगर कोई दो साइड बराबर हैं तो उनके अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, इस कारण से पाँच और छः बराबर होंगे, ठीक है। इसको मैं प्रूव करना है, इसको मैं अपने से नहीं लिख रहा हूँ कि हाँ ये बराबर है, लिख दो, यहाँ लिखो, चाहे तो ऐसे लिख दो, बराबर भुजा के सम्मुख कोण, ठीक है, बराबर भुजा के सम्मुख कोण, इंग्लिश में भी मैं लिखवा दूंगा, टेंशन नहीं लेना। बराबर भुजा के सम्मुख कोण इंग्लिश में लिखोगे angle opposite to equals angle, oh sorry, angle opposite to equal sides are equal. क्यों हो गए? अब देखो इतना हो गया। अब यहाँ पे बच्चा पाँच और सात बराबर होगा, क्यों? कोण पाँच कोण सात के बराबर होगा, लिखो, काहे रीजन बता रहा हूँ, ये बराबर होगा, ब्रैकेट में लिखो आ, कौन सा इंटीरियर एंगल है ना ये, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, अंतः आंतरिक कोण लिख दो, अंतः आंतरिक कोण, alternate interior angle, okay correct. चलो अब इतना हो गया। अब बच्चा कोण छः कोण सात के बराबर होगा, ये छः जो है वो सात के बराबर होगा, कोण छः कोण सात के बराबर कैसे होगा? नहीं होगा क्या, कोण छः कोण आठ के बराबर होगा, छः जो है आठ के बराबर होगा, चूंकि ये भी अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है, तो तुम लिख सकते हो एंगल छः इक्वल एंगल एट, रीजन वही हो जाएगा, अंतः आंतरिक कोण, इंग्लिश में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ओके। अब देखो फाइव सेवन के बराबर है, फाइव सिक्स के भी बराबर है, सिक्स एट के बराबर है, लगभग एक दूसरे के बराबर सब जा रहे हैं। इस तरह से इनको आप दिखा सकते हो नीचे, एंगल सिक्स एंगल सेवन के बराबर है, एंगल सिक्स कहाँ गया ये, सिक्स सेवन के बराबर है। भैया सिक्स सेवन के बराबर क्यों होगा? क्योंकि आप ऊपर का अगर कंडीशन देख लो तो आपको पता चल जाएगा कि जो एंगल छः है वो सात के बराबर होगा, होगा ना। एंगल पाँच एंगल आठ के बराबर होगा, एंगल पाँच एंगल आठ के बराबर होगा, लिखो एंगल पाँच एंगल आठ के बराबर होगा, रीजन लिख दो, हो गया, ठीक है, समझ गए ना। ये समीकरण जो चार पांच बने थे उनके सहायता से आप ऊपर वालों को लिख लो इक्वेशन नंबर ये छः और सात, ये इक्वेशन नंबर आपका छः बन गया और ये आपका सात बन गया, ठीक है। इसमें लिख दो, नीचे लिखो इसलिए, या फिर ऐसे लिखो अतः सिद्ध हुआ विकर्ण, नीचे लिखो अतः, अतः सिद्ध हुआ, सिद्ध हुआ विकर्ण, विकर्ण बी डी, विकर्ण बी डी कोण, कोण बी और डी दोनों को समद्विभाजित करता है, कोण बी और डी दोनों को समद्विभाजित करता है। इतना लिख लो, अगर आपको कोई कंफ्यूजन तो मैं थोड़ा सा और लिखवा देता हूँ, इसमें बीच में रीजन नहीं लिखवाया ना मैंने ऊपर वाले का, उसको भी लिखवा दूंगा, टेंशन नहीं लेना, आप कमेंट करके मुझे बताना। चलो जल्दी करो, इतना हो गया, जल्दी करो, आगे बढ़ते हैं बहुत जल्दी। कहता है कि ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। समांतर चतुर्भुज का मतलब होता है पैरेललोग्राम है, ओके। क्या नाम है, ए बी सी डी, देखो ये नीचे बना है ए बी सी डी, ये क्या है, पैरेललोग्राम है, जिसमें ए पी और सी क्यू, ए पी ये और सी क्यू शीर्षों ए और सी से विकर्ण बी डी पर क्रमशः लंब हैं। शीर्षों ए और सी से, ये शीर्ष हैं ए और सी से क्रमशः बी और डी पर क्या है, ये बी डी पर लंब हैं, ठीक है। ये देखो बीच वाली रेखा क्या है, बी डी है, ये लंब बी डी क्या है, विकर्ण है जिसे डायगोनल बोलते हैं, और इस पर ये क्या है, परपेंडिकुलर है, ओके। इतना है। कह रहा दर्शाइए, दर्शाइए मीन्स प्रूव कीजिए या सिद्ध कीजिए, वो क्या, A P B congruence C Q D, A P B यानी ये त्रिभुज सी क्यू डी इसके समा सर्वांगसम है, यानी ये त्रिभुज इसके क्या है, कैंग्रुएंस है, हमें प्रूव करना है। बहुत आसान है, वेरी इजी है। चलो सोल्यूशन यहाँ से स्टार्ट होता है। ट्रायंगल ए पी बी और सी क्यू डी में ध्यान से देखो, ए पी बी और सी क्यू डी में आप गौर से देखो बच्चा, तो यहाँ पर तुमको मिलेगा कि ए बी और सी क्यू बराबर है, क्योंकि हमें ये त्रिभुज और ये त्रिभुज लेना है, तो हम ए बी सी क्यू बराबर कर सकते हैं। वो क्यों, देखो बता रहा हूँ, सी क्यू नहीं सी डी, ए बी और सी डी क्या है, ये बराबर है। देखो बच्चा ये बराबर इसलिए है क्योंकि ये एक समांतर चतुर्भुज है। समांतर चतुर्भुज में क्या होता है कि जो सम्मुख शीर्ष होते हैं वो सर्वा समांतर होते हैं ना, समांतर होते हैं ना, तो ये बराबर है इसलिए, ठीक है, ये दोनों क्या है, बराबर हैं, ओके। और बराबर भी होते हैं, हाँ, और प्लस सर्वा समांतर भी होते हैं। ये किस में होते हैं, पैरेललोग्राम में, तो इसलिए ये बराबर है। लिख सकते हो कोष्टक में समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा है, लिख लो समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा है, ये हो गया। इसमें और भी चीजें बराबर हैं, अगर आप गौर से देखो तो ए पी बी, इसमें एंगल जो पी है और एंगल इसमें क्यू, ये भी बराबर है भाई, त्रिभुज तो हम यही ले रहे हैं, तो ये भी, इसको भी बोल सकते हो, ये भी क्या है 90 का बना रहा है, तो इसमें तुम क्या लिख सकते हो, लिखो A P B angle A P B equal angle C Q D, C Q D लिखो एंगल सी क्यू डी, ये दोनों बराबर हैं, क्यों लिखो, दोनों 90 अंश के हैं, दोनों 90 डिग्री हैं। क्या है भैया, दोनों 90 डिग्री हैं। इसका एक रीजन और भी हो सकता है बराबर होने का। देखो ये दोनों 90 हैं, ये तो ठीक है, इसके अलावा भी एक रीजन है कि कोण पी कोण क्यू के बराबर होगा, क्योंकि ए पी और सी क्यू दोनों लंब हैं एक ही लाइन पर, तो इसका रीजन ये भी है कि ये क्या है, दोनों कोण बराबर हैं। ओके चलो ये हो गया। अब इसमें अगर आप ध्यान से देखो तो इसमें कुछ और भी चीजें हैं, कोण बी और कोण डी, कोण बी ये इसमें वाला और इसमें वाला कोण डी, अगर तुम देखो तो ये भी बराबर है। क्यों बराबर है? देखो अगर सी डी और ए बी आपस में समांतर हैं, कौन कौन, ये ए बी और सी डी आपस में समांतर हैं और बी डी एक तिर्यक रेखा है, तो इस तिर्यक रेखा के एक कोण इस साइड बन रहा है, एक दूसरी साइड बन रहा है, तो ऐसी स्थिति क्या होती है, पढ़ा है ना आपने अंतः एकांतर कोण ना बच्चा, तो लिख लो ए बी पी, यही ना, A B P C D Q, लिखो angle A B P equal C D Q, ये दोनों बराबर हैं। क्यों बराबर हैं, लिखो alternate interior angle, alternate interior angle, अंतः आंतरिक कोण। ओके, इसमें कोई लफड़ा नहीं ना किसी को, चलो फटाफट लिख लो बच्चा, इतना हो गया, कहानी लगभग होने वाली है पूरा। हमने क्या किया, एक भुजा बराबर दिखा दिया, दो कोण बराबर दिखा दिया। अब हम लिख सकते हैं इसलिए triangle A P B congruence to C Q D, यानी त्रिभुज ए पी बी सर्वांगसम है सी क्यू डी के। क्यों, क्या रीजन है, कोष्टक में लिखो बाई, देखो भुजा कोण कोण, मतलब भुजा मतलब यस, कोण मतलब एंगल एंगल, यानी by S S A rule. Okay, ये मैंने रूल पढ़ाया है, आप लोगों ने पढ़ा है, जो बच्चे स्टार्टिंग से नहीं पढ़े वो कमेंट करके बताएंगे, उनको पीछे के वीडियो दिए जाएंगे। ये जब चैप्टर स्टार्ट हो रहे थे सेवन वाले तभी पढ़ा दिया गया था। हाँ, सेवन चैप्टर खत्म हो गया, आठवां भी पढ़ रहे हो आप लोग।
सेकंड पार्ट में ए पी को सी क्यू के बराबर दिखाना है। ये लाइन जो इस पे लंब थी ए पी और ये सी क्यू, इनको बराबर दिखाना है। भैया बहुत ही प्यार से तुम बराबर इनको बोल सकते हो। अगर ये त्रिभुज और ये त्रिभुज हमने कॉन्ग्रुएंस सिद्ध कर दिया है तो ये त्रिभुज अगर हम ले लें ए पी बी और सी क्यू डी में, तो ये ए पी और सी क्यू इनकी क्या है, करस्पॉन्डिंग साइड है ना। तुम लिखो बिना कुछ कहे लिखो A P equal C Q, reason लिखो by C P C T. C P C T मतलब corresponding part of congruence triangle, corresponding part of congruence triangle, यानी कि सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजा, सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएं आपस में बराबर होती हैं और सर्वांगसम त्रिभुज के जो संगत कोण वो भी बराबर होते हैं। संगत मतलब होता है करस्पॉन्डिंग, करस्पॉन्डिंग इंग्लिश में बोलते हैं बच्चा। हाँ चलो फिर आज का ये क्वेश्चन यहीं पेंड होता है। हाँ चलते चलते आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट खबर बताने वाले हैं, वो ये है कि अगर आप इस क्लास को पूरा पूरा कंप्लीट एक साथ देखना चाहते हैं, जैसे कि आपको हमने एक एक वीडियो दिखाया, एक एक क्वेश्चन करवाए, तो आप इन वीडियोज को एक साथ भी पा सकते हैं। उसके लिए आपको फीस डिपॉजिट करके क्लास लेना होगा। इस व्हाट्सअप नंबर पर अपना नाम, क्लास का नाम और ज़िले का नाम और राज्य का नाम सब लिख के भेजेंगे तो आपको फीस वाली क्लास भी मिल जाएगी। फिर आपको पूरा कोर्स एक साथ मिल जाएगा। कह रहा कि एबीसीडी एक समलंब है। समलंब का मतलब आप लोग जानते हो क्या होता है, कमेंट करके बता देना। ट्रेपेजियम होता है ना भैया, चलो बताना, ठीक है। आगे क्या कहता है कि एबीसीडी एक समलंब है। उसके बाद आपसे पूछ रहा है, पूछ तो बाद मेरा पहले बता रहा है, कह रहा है ये एक समलंब है जिसमें ए बी सी डी के समांतर है, ए बी सी डी के पैरेलल है, यानी इसको आगे बढ़ाते जाओ, इसको भी आगे बढ़ाते जाओ, पीछे कभी एक दूसरे पे क्राफ्ट नहीं करेंगी। ए डी बी सी के बराबर है, ए डी बी सी दोनों क्या है, इक्वल हैं। तो कह रहा दर्शाइए, मीन्स सिद्ध कीजिए या प्रूफ कीजिए, एंगल ए एंगल बी के बराबर है। इसको हमें क्या करना है, सिद्ध करना है, यानी ये वाला कोण जो है ये कोण के बराबर है, कोण सी कोण डी के बराबर है, ये एंगल इसके बराबर है। ये प्रूव करना है, कहने का मतलब ये सही है, सिर्फ हमें सिद्ध करके दिखाना है। त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है बी ए डी की, ए बी सी सर्वांगसम है बी ए डी के, यानी ए बी सी ये बी ए डी के सर्वांगसम है। लेकिन अभी ये कुछ बना कम है चित्र में, इसलिए अभी आपको समझ में कम आएगा, पहले मतलब समझो। सवाल दिया, इसमें नीचे संकेत लिखा है, आप देखो तो हिंट्स दिया बच्चा। हिंट्स में कह रहा है ए बी को बढ़ाइए और सी से होकर डी ए के समांतर एक रेखा खींचिए। ए बी को बढ़ाइए मतलब इसको ऐसे आगे बढ़ा दो, और सी से होकर डी ए के समांतर, डी ए मतलब ये रेखा, ये एकदम सीधा होनी चाहिए, मैंने थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा खींचा है, ठीक है, इसके समांतर यानी कि ऐसे एक रेखा खींचना है। ओके, ये क्या है, रचना हो गई, कंस्ट्रक्शन हो गया। ये करने को इसमें बोल रहा था, आपके उसमें क्वेश्चन में अगर पढ़ो तो दिया गया था। खींचा, कह रहा कि बढ़ी हुई भुजा ए बी को ई पर प्रतिच्छेदित करती है, यानी जो कटता वहाँ पे ई है। ठीक है, अब इतनी बात बन गई। अब चलो देखो, अब आपको बातें समझ में आएंगी क्योंकि इसमें अब एक ट्रायंगल और भी बन जाएगा, फिर आपके लिए थोड़ा इजी हो जाएगा। अब चलिए सुनिए, ए बी सी को सर्वांगसम सिद्ध करना है बी ए डी के। ए बी सी मतलब तुम लोग जानते हो कि नहीं? अरे इसमें यार ले लो ए बी सी, ये जो त्रिभुज है, ठीक है। इसमें और भी कोई कंस्ट्रक्शन होंगे क्या? आप लोग कमेंट करके जल्दी से बता दो मुझे, फिर उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलो जल्दी करो भाई, ये क्वेश्चन नंबर थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है, उड़ रहा है, चलो ठीक है, ओके। अब देखो हम पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। पहले हमें एंगल ए को एंगल बी के साथ इसको दिखाना है कि बराबर है, तो चलिए लिखिए फर्स्ट नंबर। चलो जल्दी करो भाई, फर्स्ट नंबर इसमें का है, सोल्यूशन इसका स्टार्ट होगा यहाँ कहीं से। आ, ये थोड़ा आगे तो बढ़ा है लेकिन इसको ज़्यादा मत बढ़ाओ, यहीं तक रहने दो। चलो हाँ, अब लिखो आप लोग, आ, पहला एंगल ए इक्वल क्या करना है, एंगल बी, ये हमें प्रूव करना है। चलो भाई जल्दी से कर लो इतना, ये क्वेश्चन दिया गया है। अब अगर आप ध्यान दो तो ए डी बी सी के बराबर है, ये दिया गया है। कौन? ए डी, डी कहाँ है? ये, ये बी सी के बराबर है। A D equal B C लिखो, दिया है, ये क्वेश्चन में दिया है, गिवन है, ओके। और इसमें ए डी सी ई के भी बराबर है, ए डी सी ई के भी बराबर है। देखो बच्चा बराबर ये क्यों है? देखो अगर तुम ध्यान दो, बहुत ही प्यार से अगर इनको समझो तो तुम्हें समझ में आएगा कि कंस्ट्रक्शन के माध्यम से इसमें जो कहा गया इसके समांतर रेखा अगर खींचना है, इसी के समांतर खींचा है तो बराबर होगी। लिखो ए डी बराबर C E by construction, by construction Hindi medium वाले लिख लेंगे रचना से, हिंदी मीडियम वाले लिख लेंगे रचना से, ठीक है। ये तो चीज़ें बराबर हो गई। ए डी ये पहला नंबर बी सी के बराबर है दिया है, और ये बी के बराबर क्या हो गई कंस्ट्रक्शन से, यानी ये सभी क्या है बराबर है आपस में। इन पे एक लाइन मैंने खींच दिया सिंगल। अब इतना तुमको मिल गया। अब देखो बी सी सी ई के बराबर हो जाएगा, भाई सिंपल है। अगर ए डी ए डी दोनों में देखो पक्ष बराबर है ना, बराबर ना, इसमें देखो ए डी इसमें भी इसमें भी है, तो बी सी को सी ई के बराबर कर सकते हो। लिखो बी सी बराबर सी ई, कैसे? समीकरण एक व दो से। अब कहोगे समीकरण कहाँ बने थे? ये इक्वेशन फर्स्ट बना था, ये इक्वेशन सेकंड बना था, ठीक है। समीकरण एक व दो से ये क्या हो गया, इतना बराबर हो गया। अभी हमें करना क्या था, एंगल ए को एंगल बी के बराबर दिखाना है, कोण ए कोण बी के क्या करना बच्चा, बराबर दिखाना है। अब तुम इसमें एक काम कर सकते हो, एंगल देखो बी सी कहाँ है, ये है ना, बी सी बराबर है किसके, सी ई के, सी और ई ये ना। अब मान लो कि ये कोण का नाम अगर हम एफ रख दें, अब ध्यान देना, तो बी सी के सम्मुख भुजा कौन सी है भाई, एंगल ई है ना, तो लिख दो तुम angle E equal angle F. क्यों? क्योंकि सी ई का जो सम्मुख कोण है एफ है। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि आपने परिमेय पढ़ा होगा कि किसी भी, अ, त्रिभुज में जो सम्मुख भुजाएं होती हैं उनके सम्मुख कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ठीक है, सॉरी सम्मुख नहीं, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तो अब बी सी ये सी ई के बराबर थी, इसलिए इनके जो अपोजिट एंगल थे वो इक्वल हो गए। लिखो, हाँ रिजल्ट लिखो, बराबर भुजा के सम्मुख कोण, बराबर भुजा के सम्मुख कोण, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे opposite angle of equal side, opposite angle of equal side. इतना हो गया, यानी हमने कोण ई को कोण एफ के बराबर दिखा दिया। अब इसमें कोई बहुत बड़ा लफड़ा नहीं है। अब तुम इसमें एक काम कर सकते हो, एंगल ए को एंगल ई के बराबर कर सकते हो, जोड़ के 180। कौन, एंगल ए ये और एंगल ई ये, देखो दोनों एक एक कोने पे है ना, एक एक छोर पे, और एक ही लाइन पे बने हैं, तो हम इसको लिख सकते हैं angle A plus angle E equal 180। इसमें तो कोई लफड़ा नहीं ना। ये क्या है, को इंटीरियर एंगल है। क्या है ये, को इंटीरियर एंगल, इंटीरियर एंगल। कुछ बच्चे इसका हिंदी पूछ रहे होंगे तो मैं उनको भी बता दूंगा, टेंशन नहीं लेना। आप लोग बस लिखते चलो बच्चे, बीच में क्लास नहीं छोड़ना, पूरा क्लास देखना। मैं अभी फिर से बता रहा हूँ, पूरा देखना। देखो आपने सुना होगा सह आंतरिक कोण है ना, इंटीरियर मतलब होता है आंतरिक, को मतलब हो जाएगा सह, ठीक है। तो ये क्या है, सह आंतरिक कोण है, इनका योगफल हमेशा 180 अंश होता है। एंगल ए और एंगल ई ये दोनों सह आंतरिक कोण है, इनका योग कितना होगा, 180 डिग्री होगा। जल्दी फिर लिख लो इतना, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसमें तुम एक काम कर सकते हो, एंगल बी और एंगल एफ को ऐड कर सकते हो। एंगल बी मतलब ये एंगल पूरा पूरा और एंगल एफ, ठीक है, जो इधर को कोण बन रहा है इस त्रिभुज में, इधर को, ये दोनों को जोड़ सकते हो तुम, तो लिख सकते हो angle B plus angle F equal 180। अब कहोगे ये कैसे हो गया, एंगल बी कैसे जुड़ गया एंगल एफ में, क्योंकि जो रेखा है ए ई ये पूरी सीधे रेखा है, इस पे ही दोनों कोण बने हैं बी और एफ वाला। <coughs> तो ये क्या हो जाएंगे बच्चा, ये लीनियर पेयर होंगे। क्या होंगे, लीनियर पेयर, मतलब कि रैखिक समीकरण हो जाएंगे। ठीक है, इतना समझ में आया। अब तुम एक काम कर सकते हो, इन समीकरणों के नाम लिख दो, जैसे कि मैंने ऊपर एक दो लिखा था, हाँ तो इनके नाम चलो मान लो मैंने तीन और चार लिख दिए। अब तुम यहाँ पे ध्यान से देखना भाई, समीकरण अगर तीन और चार दोनों से देखो तो यहाँ पर इधर 180 है, इधर भी क्या है 180 है, यानी ए ई दोनों को जोड़ के बी और एफ के बराबर हम कर सकते हैं, है ना बच्चा, कर सकते हैं ना, कर सकते हैं ना। तो लिखो आ, इसमें कुछ बराबर भी है क्या? इसमें तो हमें नहीं लगता कुछ बराबर है, है बराबर क्या दोनों में? अगर आप इस पे ध्यान से देखिए तो यहाँ पे दो इंटीरियर एंगल बन रहे हैं। एक तो भैया अगर हमें ए ई लाइन ले लें पूरा पूरा, तो एक तो ये बी पे बन रहा है, एक एफ पे बन रहा है, वो तो ठीक है, लेकिन एक इधर ई पे भी बन रहा है और इधर बी पे तो बन ही रहा है। तो तुम इसको एक काम कर सकते हो, एंगल बी धन एंगल ई भी कर सकते हो बराबर 180, रीजन हो जाएगा वही लीनियर पेयर। ठीक है, लिख लो जल्दी से, अगर नहीं आता कोई डाउट है तो बता देना। लिख लो, ये भी रीजन क्या हो जाएगा, लीनियर पेयर। तो बच्चा ये आपके इक्वेशन नंबर कौन कौन से हो जाएंगे भाई, मान लो चार हो गया था तो ये पाँच हो गया। अब अगर हम कहें कि तीन चार पाँच को ले लें तो इसमें कुछ नहीं बनने वाला है, लेकिन हाँ अगर हम देखें तो चार और पाँच में काफ़ी समानता है। तो अगर हम एंगल को चार और पाँच से करेंगे तो हमें मिलेगा एंगल बी धन एंगल कौन सा मिलेगा बच्चा, सोच सोच के बताओ यार, मुझे बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है। हाँ इसमें ए तो है नहीं, बराबर कर दो ए ई को, यानी इक्वेशन तीन और पाँच को बराबर कर दो, है ना, क्योंकि हमें ए को बी के बराबर दिखाना है ना, एंगल ए को बी के बराबर। तो अगर इनका दायां साइड सब में 180 है देखो, तो तुम एक काम कर सकते हो, एंगल ए एंगल ए धन एंगल ई इक्वल ये बराबर हो जाएगा पाँच वाला एंगल बी धन एंगल ई, तो एंगल ई से ही कट जाएगा, यहाँ पर angle A equal angle B ये सिद्ध हो जाएगा। ठीक है, और ये बराबर क्यों हो गया लिख दो, समीकरण तीन व पाँच से, समीकरण तीन व पाँच से क्या हुआ, ये दोनों इक्वल हो गए। तो जल्दी से इनको छाप लो, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करो भाई, देर मत करो, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। ये आपका फर्स्ट पार्ट हो गया, इसमें फोर पार्ट दिए गए हैं, मैंने पहला कर दिया, अब और सब बहुत ही आसान होंगे। जल्दी से आप सभी लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, कहीं नहीं समझ में आए तो आप पूछ सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको जितनी भी क्लास चल चुकी है उनको ज़रूर देखना होगा, तभी समझ में आएगा। कमेंट करिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो में, हम आपको सब बताएंगे। इसका सेकंड पार्ट ध्यान दीजिए, कह रहा कौन सी कोण डी के बराबर है, इसको प्रूव करिए। एंगल सी को एंगल डी के बराबर प्रूव करना है, ये एंगल डी है, एंगल सी है, इन दोनों को बराबर प्रूव करना है। बहुत ही आसान है, वेरी सिंपल सा है। देखो बच्चा, एंगल सी एंगल डी हमें प्रूव करना है। हमने क्या किया, angle A plus angle D को जोड़ के 180 कर दिया। एंगल ए और एंगल डी को जोड़ के 180 क्यों कर दिया, क्योंकि हमें पता है ये क्या है, ये एक समलंब है, हाँ ठीक है। और इस तरह से अगर कोई भी दो कोण बनते हैं तो वो क्या होते हैं, वन एट्टी के ही होते हैं। और अगर अगला बात करें तो एंगल बी धन एंगल सी को भी वैसे ही बना दिया गया है, ठीक है।
इसमें भी कोई मतलब अलग कुछ नहीं करना है। देखो इसमें करना क्या है, आप एक बात ध्यान दीजिए, तो इसमें दाहिनी साइड दोनों में बराबर है, तो हम बाईं साइड भी बराबर कर सकते हैं। Angle A plus angle D equal angle B धन एंगल सी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। तो बच्चा देखो एंगल ए और बी हम लोग पहले से सिद्ध कर चुके हैं, ऑलरेडी सिद्ध कर चुके हैं ना, तुम सबको पता है कि हम इसको क्या करें, ऑलरेडी प्रूव कर चुके हैं। तो तुम एक काम करो बच्चा, एक काम क्या करोगे पता है, देखो अभी अभी पीछे मैंने एक समीकरण बनाया था जहाँ पे इसको प्रूव किया था ना, लिखो एंगल ए धन angle D equal angle A धन एंगल सी। कहोगे हर जगह ए क्यों कर दिया, क्योंकि बी जो है ए से रिप्लेस हो गया। अब तुम इधर देखो तो ए से कट जाएगा, angle D equal angle C, ये एंगल लगेगा कौन, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये भी क्या हुआ, प्रूव हो गया, सिद्ध हो गया ये भी कि ये क्या है, एक बहुत ही आसान क्वेश्चन है। और हमें एंगल सी को एंगल डी के बराबर दिखाना था, मैंने दिखा दिया। इसमें दो पार्ट और भी बचे हैं, उसको भी देख लेना, बिल्कुल भी तुम टेंशन नहीं लेना यार। चलो जल्दी करो भाई, जो भी नए स्टूडेंट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करके रखें। देखिए अगला थर्ड पार्ट बहुत ही आसान है। इसमें क्या कह रहा है बच्चा, कह रहा है कि ए बी सी को बी ए डी की कंग्रुएंस करना है। एक तो ऐसे आ रहा है ए बी सी और एक बी ए डी, यानी इसमें अगर हम ध्यान दें तो ए बी कॉमन है किसके, ए बी बराबर है बी ए के, रीजन लिख लो कॉमन है, क्या है, कॉमन है। ओके, अब देखो एंगल ए एंगल बी के बराबर है, ये काहे को बराबर है, कैसे कह दिया तुम बराबर है, लिखो ऑलरेडी प्रूव, पहले से सिद्ध कर चुके हैं, सिद्ध कर चुके हैं, अभी अभी यही तो प्रूव कर रहे थे ना भाई। तो ये हो गए तुम्हारे दो बराबर हो गए। अब इसमें एक काम और है, B A D B C के बराबर है, ए डी ये बी सी के बराबर है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लिख लो, क्या लिखोगे, जल्दी लिखो फटाफट। ये दिया है, ये चतुर्भुज में दिया है, इसमें कुछ करना नहीं है, ठीक है। अब क्या कर सकते हो तुम, अब लिख दो त्रिभुज A B C congruence to D A B, ठीक है, A B C congruence to D A B. अब ध्यान दो डी ए बी, ओके। तो ये हो गया, आप इनको जल्दी फिर लिख लो, ये आपका थर्ड पार्ट भी हो गया बच्चा। लेकिन कुछ लोग कह रहे होंगे कैसे हो गया, तो लिखो एस ए एस रूल, कैसे, एस मतलब साइड ए और ये एस, ठीक है, लिखो by S A S rule, ठीक है, एस ए एस रूल।
और आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल सा है, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं बच्चा। कह रहा विकर्ण ए सी विकर्ण बी डी के बराबर है, हमें क्या करना है, ए सी को बी डी के बराबर दिखाना है। ए सी को किसके, बी डी के बराबर दिखाना है। ए सी यानी ए सी तो यार बड़ा अजीब सा जा रहा भाई। अच्छा ओ इसमें विकर्ण भी बना है भाई। हाँ देखो ध्यान दो बच्चा, ए सी को बी डी के बराबर करना है, यानी इस पे एक विकर्ण भी है, ये बी डी के बराबर दिखाना है। ये इन चीज़ों को तो मैंने खींचा नहीं था, अब चलो मैंने फिर से खींच लिया। कह रहा है ए सी को बी डी के बराबर दिखाना है, तो भैया लिख दो ना ए सी जो है वो बी डी के बराबर है। क्यों है? क्योंकि इधर का ट्रायंगल इधर का ट्रायंगल मैंने हर जगह का क्या किया, उसको प्रूव किया है। तो लिखो by C P C T, C P C T मतलब होता है करस्पॉन्डिंग पार्ट ऑफ ट्रायंगल। ये चीज़ अगर आपने देखा है तो आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो आपको ये क्वेश्चन कैसे लगा, आज की क्लास यहीं पे खत्म होती है। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट करके बताइए। फिर से अगले वीडियो में हम मिलेंगे अगली एक्सरसाइज।